Hello and welcome to Great Online Academy. दोस्तों, Great Online Academy के पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है रविंद्र। आज के इस वीडियो में हम लोग रेलवे बोर्ड से रिलेटेड जो हमारी हिस्ट्री है एंड रेलवे बोर्ड से related static GK and current affairs, इन सभी पॉइंट्स को हम लोग एक साथ कवर करेंगे। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रेलवे बोर्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में हमेशा देखने को मिलते हैं, इसलिए इन सभी टॉपिक को आप लोग बिल्कुल ध्यान से समझिए। इनसे जो भी हमारे एग्जाम में question आएंगे वो बहुत ही सिंपल होंगे और ये सभी question मैं आपको एक ही वीडियो में बता दे रहा, इसीलिए मैंने इस वीडियो को एक साथ बनाया है। तो चलिए फ्रेंड्स, एक एक करके इन सभी टॉपिक को हम लोग समझते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए बच्चों, अब हम लोग समझते हैं रेलवे बोर्ड की हिस्ट्री को। इसमें हम लोग रेलवे बोर्ड के फॉर्मेशन से आज तक रेलवे बोर्ड में जो जो चेंजेस हुए इन सभी टॉपिक को एक साथ कवर करेंगे। देखिए, सबसे पहले 1901 में रेलवे बोर्ड को बनाने का पहला स्टेप लिया गया। सर थॉमस रॉबर्टसन कमेटी जो है, इसने इंडिया में रेलवे बोर्ड की जो ज़रूरत है उसको महसूस करते हुए अपनी रिपोर्ट दी थी कि रेलवे को मैनेज करने के लिए इंडिया में एक रेलवे बोर्ड होना चाहिए। इस कमेटी के रिकमेंडेशन में पहले इनिशियली एक ट्रायल वर्जन के तहत रेलवे बोर्ड को बनाया गया। 1901 में ही रेलवे बोर्ड का जो सबसे पहला फेज है 3 मेंबर के साथ, सबसे पहले फेज में क्या हुआ था, 3 मेंबर को रेलवे बोर्ड में रखा गया था। एंड 1901 में ही सर थॉमस रॉबर्टसन की जो रिपोर्ट थी उसके आधार पे ही 3 मेंबर की पहली रेलवे बोर्ड को बनाया गया था। बट ये रेलवे बोर्ड फॉर्मली काम नहीं कर रही थी। इसको जो पावर्स हैं रेलवे को मैनेज करने के लिए वो 1901 में नहीं मिली थी। इस रेलवे बोर्ड को जो पावर दी गई है रेलवे बोर्ड के तौर पे वो दी गई है 1905 में। तो अगर आपसे question आता है कि रेलवे बोर्ड का जो फॉर्मेशन है वो कब हुआ, तो आप लोग टिक मारेंगे 1905 में। बट अगर आपसे पूछा जाए कि रेलवे बोर्ड को बनाने के लिए जो कमेटी थी उसने पहली ट्रायल ट्रायल वर्जन के तौर पे जो कमेटी के तरफ बनाया गया था रेलवे बोर्ड को, वो कब बना था, तो वो 1901 में बना था। 1901 में ही सर थॉमस रॉबर्टसन की कमेटी के आधार पे 3 मेंबर के रेलवे बोर्ड को बनाया गया था। फिर 1905 में इसको लॉर्ड कर्जन जो हमारे थे, लॉर्ड कर्जन जी जो हमारे वॉइसराय थे, इन्होंने इसको फॉर्मलाइज किया कि ये रेलवे बोर्ड ही अब इंडिया में जो इंडियन रेलवे है उसको मैनेज करेगा। अब इंडियन रेलवे का जितना भी मैनेजमेंट है, जो भी डिसीजंस है, वो रेलवे बोर्ड लेगा। सो 1905 से रेलवे बोर्ड का अस्तित्व इंडिया में चालू हुआ एंड रेलवे बोर्ड को सारी पावर्स ट्रांसफ़र कर दी गई। जो हमारी ब्रिटिशर्स की गवर्नमेंट थी पहले, वो डायरेक्टली मैनेज करती थी, बाद में रेलवे को मैनेज करने के लिए रेलवे बोर्ड को बना दिया गया 1905 से। इस बात को आप लोग समझ गए होंगे। फिर देखिए क्या हुआ, 1905 में जो सबसे बड़ी पोस्ट बनाई गई वो बनाई गई चेयरमैन ऑफ बोर्ड। जो हेड होगा हमारे रेलवे बोर्ड का वो होगा चेयरमैन। चेयरमैन जो होगा रेलवे बोर्ड का वही सारे डिसीजंस रेलवे से रिलेटेड फाइनल करेगा। 1905 से लेकर 1921 तक चेयरमैन ऑफ बोर्ड ही सारे डिसीजंस को लेता था। बट 1921 में क्या हुआ, चेयरमैन ऑफ बोर्ड की तरह एक नई पदवी या नई पोस्ट बनाई गई जिसको बोला गया चीफ कमिश्नर। सो सबसे पहली जो हमारे चीफ कमिश्नर की पदवी थी वो कब आई थी, 1921 में। एंड अगर बोले चेयरमैन ऑफ बोर्ड की सबसे पहली पदवी कब आई थी, तो 1905 में। चेयरमैन ऑफ बोर्ड की जगह ही इस पोस्ट का नाम चेंज करके चीफ कमिश्नर रख दिया गया। जैसे इलेक्शन के चीफ कमिश्नर होते थे वैसे ही रेलवे बोर्ड का भी चीफ कमिश्नर का नाम रख दिया गया। फिर क्या हुआ, 1929 में जो हमारे तीन मेंबर की रेलवे बोर्ड थी अब वो चार मेंबर की कर दी गई। ऐसी ज़रूरत महसूस हुई कि एक और मेंबर होना चाहिए रेलवे बोर्ड में। तीन मेंबर जो हैं उसमें से दो हमारे जूनियर लेवल के होते हैं और एक तो चेयरमैन या चीफ कमिश्नर होता था, तो एक और एक्स्ट्रा मेंबर को जोड़ा गया, तो हमारे कितने मेंबर हो गए, अब चार मेंबर हो गए। एक हमारा हो गया चीफ कमिश्नर और तीन हमारे नॉर्मल मेंबर हो गए। ये तीन नॉर्मल मेंबर में से जो सबसे पहला एक भारतीय इस मेंबर का हिस्सा बना था, इस जो मेंबर पैनल था इसका जो सबसे पहले कोई इंडियन हिस्सा बना है, ये भी आप लोग याद रखना है, फ्रैंक डिसूजा पहला ऐसा भारतीय या पहला ऐसा इंडियन आप कह सकते हैं जो रेलवे बोर्ड का मेंबर बना था ब्रिटिशर्स के वक्त। तो फ्रैंक डिसूजा को आपको याद रखना है। फ्रैंक डिसूजा ही इंडिया के सबसे पहले पर्सन थे जो भारतीय नागरिकता या भारतीय होने के साथ रेलवे बोर्ड में गए थे। तो इनको आप लोग याद रखिएगा, फ्रैंक डिसूजा एक बहुत इंपॉर्टेंट question होगा। फिर क्या हुआ, 1951 में जब इंडिया इंडिपेंडेंस को प्राप्त कर लिया, भारत आज़ाद हो गया, तो रेलवे में क्या हुआ, नए नए बदलाव किए जाने लगे। फिर क्या हुआ, 1951 में जो चीफ कमिश्नर की पोस्ट थी उसको दोबारा से हटा दिया गया और फिर से चेयरमैन ऑफ बोर्ड बना दिया गया। तो 1905 में जो चेयरमैन ऑफ बोर्ड था वो दोबारा से फिर कब एक्टिव हुआ, 1951 में। और फिर 1921 से लेकर 1951 तक कौन काम करता था, चीफ कमिश्नर। ये दोनों बात आप लोग समझ गए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है 2018 में जो हमारे नरेंद्र मोदी जी है, इन्होंने रेलवे से कहा कि रेलवे को अब एक कॉरपोरेट की तरह काम करना चाहिए, ना कि एक सरकारी कंपनी की तरह। अगर सरकारी कंपनी की तरह रेलवे काम करेगा तो कभी भी रेलवे प्रॉफिट में नहीं जा सकता। आप लोग को पता होगा रेलवे जो सौ रुपये कमाता है उसमें से नाइन्टी सिक्स रुपये वो खर्च कर देता है अपने मेंटेनेंस, अपने वर्कर्स को सैलरी देने के लिए एंड रेलवे के ऑपरेशन के लिए। इन सभी चीज़ों के लिए रेलवे नाइन्टी सिक्स रुपीज़ खर्च कर देता है हर सौ रुपये वो जो कमाता है। तो रेलवे का सिर्फ रेवेन्यू कितना होता है? चार रुपये का, जब वो सौ रुपये आपसे कमा रहा है। तो इस चीज़ को बढ़ाने के लिए चार रुपये से हम उसको बढ़ा सके सौ रुपये में, इसको बढ़ाने के लिए नरेंद्र मोदी जी ने रेलवे को एक टारगेट दिया कि अब रेलवे को कम्प्लीटली कॉरपोरेट की तरह काम करना चाहिए, कंपनी की तरह काम करना चाहिए। तो 2019 में 1 जनवरी 2019 से रेलवे को एक सीईओ दिया गया, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। ये रेलवे बोर्ड के हेड भी होते हैं या चेयरमैन आप बोल सकते हैं। ये जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ये ऐसा काम करता है रेलवे में जो एक कॉरपोरेट लीडर किसी भी प्राइवेट कंपनीज में करते हैं। मतलब कंप्लीटली वो प्रॉफिट की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे, ना कि सरकारी कंपनी की तरह लोगों को सिर्फ सुविधाएं देते जाएं, किसी भी चीज़ों को बढ़ाया नहीं। इस तरीके से रेलवे को अब काम नहीं करना है। तो इस तरह अगर सबसे पहला कोई सीईओ बनाया गया तो कौन बनाया गया था? Vinod Kumar Yadav. Vinod Kumar Yadav कब से कब तक सीईओ थे? 1 जनवरी 2019 से लेकर 31 दिसंबर 2020 तक। इस डेट को आप लोग याद रखिए, एग्जैक्ट दो साल तक ये सीईओ थे। 1 जनवरी 2019 से 31 दिसंबर 2020 तक, दो सालों तक पूरा Vinod Kumar Yadav जी इंडिया के पहले इंडियन रेलवे के सीईओ बने। इसके बाद से ही रेलवे जो है वो कॉरपोरेट कंपनी की तरह काम करने लगा है। अब रेलवे हर जगह अपने प्रॉफिट को पहले देखता है और सर्विसेज को बाद में देखता है। हालांकि सर्विसेज में कमी नहीं आई है, बट प्रॉफिट अब रेलवे का मेन एम हो चुका है। अभी जो हमारे प्रेजेंट में हमारा अगर हम देखें रेलवे बोर्ड के जो इतने मेंबर्स हैं, तो अभी प्रेजेंट में जो हमारा रेलवे बोर्ड है उसके अंदर पांच मेंबर हैं। इन पांच मेंबर्स को रेलवे बोर्ड मैनेज करता है। ये पांच मेंबर बढ़ाए गए हैं 2019 से ही और ये अलग-अलग डिपार्टमेंट्स को मैनेज करते हैं। रेलवे के अंडर कई डिपार्टमेंट को मर्ज कर दिया गया है। इन पांच मेंबर से पहले अगर 2018 में बात करें तो आठ मेंबर रेलवे बोर्ड में हो गए थे, बट 2019 में ही इसको घटा दिया गया 24 दिसंबर 2019 को।
रेलवे बोर्ड का जो साइज़ है वो आठ से लेकर पाँच कर दिया गया। सो इस बात को बिल्कुल ध्यान रखें, अगर ऐसे भी question आते हैं कि कब रेलवे बोर्ड का साइज़ छोटा गया है, किया गया है, या 2018 या 17 में कितने रेलवे बोर्ड में मेंबर होते थे, तो आपको ध्यान होना चाहिए कि आठ होते थे, 2019 से उनको पाँच कर दिया गया है। जो हमारे प्रेजेंट में सीईओ हैं ये हैं हमारे Sunnet Sharma जी, जो 1 जनवरी 2021 से अपने पदवी को संभाले हैं। चले बच्चों, अब हम लोग जानते हैं Vinod Kumar Yadav जी का जो कार्यकाल रहा है वो कैसा रहा। देखिए, Vinod Kumar Yadav ji railway board में फर्स्ट सीईओ बनाए गए रेलवे को कॉरपोरेट तरीके से मैनेज करने के लिए। पीछे भी हमने बात की, Vinod Kumar Yadav जी 2019 से 2020 दो सालों तक लगातार फर्स्ट सीईओ के तौर पे अपने कार्यकाल को संभाले थे। इनको एमिनेंट इंजीनियर अवार्ड दिया गया था इसी वक्त जो इन्होंने इंजीनियरिंग से रिलेटेड बड़ी-बड़ी चीज़ें की हैं उनके लिए एमिनेंट इंजीनियर अवार्ड इनको मिला है institution of engineering and technology London से। इस दोनों चीज़ को आप लोग याद रखिए, institution of engineering and technology London से मिला है और कौन सा अवार्ड मिला है, एमिनेंट इंजीनियर अवार्ड। ये फैक्ट Vinod Kumar Yadav जी के बारे में पूछा जा सकता है, इसलिए इसको बिल्कुल ध्यान से याद रखिएगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है आर्टिफिशियली डिजाइंड। हमारा ऑनलाइन चैटबॉट आप कई बार देखते होंगे, आईआरसीटीसी के वेबसाइट खोलते ही आपको आस्क दिशा नाम की एक रोबोट तुरंत पूछती है how may I help you. अगर आप उसमें कोई भी अपनी क्वेरी डालते हैं so ask Disha artificial intelligence से तुरंत आपको बता देती है कि आपको कौन सी ट्रेन कहाँ से मिलने वाली है, आप कौन-कौन सी ट्रेन पकड़ सकते हैं, कितने टाइम पे कौन सी ट्रेन मिलेगी। जो भी सर्विसेज हम लोग पहले विंडोज़ पे जाके पूछते थे, अब डायरेक्टली आईआरसीटीसी की वेबसाइट खोलते ही आप उस रोबोट से पूछ सकते हैं। सो ये जो डेवलपमेंट है ये Vinod Kumar Yadav जी की देन है, इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट जो पॉइंट हमारी सेकंड पॉइंट वो है इनके पिछले कार्यकाल के बारे में। देखिए, Vinod Kumar Yadav जी सीईओ बनने के पहले साउथ सेंट्रल रेलवे, जिसका हेडक्वार्टर सिकंदराबाद में है, साउथ सेंट्रल रेलवे के जनरल मैनेजर थे। इन्होंने जब यहाँ पे अपना कार्यकाल संभाला था तो जितनी भी हमारी बिल्डिंग्स थी, जो मेन हेड ऑफिस थे, उसमें ग्रीन जो है ग्रीन टेक्नोलॉजी, मतलब कम्प्लीटली उसको इको फ्रेंडली बनाया जा सके, इस पे काम किया था। इस तरह का जो वर्क है Vinod Kumar Yadav जी पहले ऐसे जनरल मैनेजर थे जिन्होंने किया था, इसीलिए ये वर्क, ये जो पॉइंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी अगर आपसे पूछा जाए कि जो हमारी को प्लेटिनम सर्टिफिकेट है, को प्लेटिनम सर्टिफिकेट किसी इंडियन ग्रीन बिल्डिंग को दिया गया है, जो हमारे रेलवे में है तो वो दिया गया है रेल विकास भवन जो गुंटूर में है। ये हमारा जनरल मैनेजर का हेडक्वार्टर था, जहाँ से general manager south central railway के काम करते हैं। सो इसको इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल के तरफ से को प्लेटिनम सर्टिफिकेट, एक एक पॉइंट को अच्छे से सुन लीजिए और याद रखिए, को प्लेटिनम सर्टिफिकेट रेल भवन गुंटूर को दिया गया है। किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा? इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल। ये इंस्टीट्यूशन प्लेटिनम सर्टिफिकेट दिया है रेल विकास भवन गुंटूर को। इसी तरह जो हमारी गोल्ड रेटिंग सर्टिफिकेट है ये किसको मिला है? विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन। ये दोनों साउथ सेंट्रल रेलवे के ही अंडर आता है और Vinod Kumar Yadav जी ने ये दोनों सर्टिफिकेट अपने साउथ सेंट्रल रेलवे के दो बिल्डिंग पे वर्क ऐसा किया था जिसकी वजह से मिला था। नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारी वो किसान फ्रेट रेल के बारे में। Vinod Kumar Yadav जी ने 2020 में जब ये जाने वाले थे उस वक्त एक किसान फ्रेट रेल का जो उद्घाटन है हमारे नरेंद्र सिंह तोमर जी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से किए थे और विनोद कुमार जी जो हमारे इन्हीं का ये आइडिया था किसान फ्रेट ट्रेन, मतलब किसानों के लिए एक अलग मालगाड़ी चलाई जाए जिससे वो अपने सामान को किसी भी दो स्टेशन के बीच में बेच सकें, ताकि चाहे उनको कम सामान भेजना है या ज़्यादा सामान भेजना है, जितना भी सामान वो भेजना चाहें किसान फ्रेट रेल वो सभी सामान को लेके जाएगी। ऐसा नहीं कि आप हंड्रेड टन आलू भेजेंगे तभी लेके जाएगी, आप एक टन भेजना चाहते हैं, आप दस किलो भेजना चाहते हैं, जितना भेजना चाहते हैं वो सभी चीज़ें किसान फ्रेट रेल से कोई भी इंडिया का किसान भेज सके। इसके लिए किसान फ्रेट रेल को स्टार्ट किया गया था। कब से सबसे पहली ट्रेन को स्टार्ट किया गया है इस डेट को याद रखिए, 8 अगस्त 2020 से पहली ट्रेन को स्टार्ट किया गया है। और ये ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? देवलाली महाराष्ट्र से दानापुर बिहार तक। ये दोनों स्टेशन भी याद रखिए, किसान फ्रेट रेल डायरेक्टली पूछा जा सकता है इसलिए इसको याद रखिएगा। इसका उद्घाटन किसने किया था? नरेंद्र सिंह तोमर जी ने। आई होप ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। इमेजेस में आप लोग ग्रीन बिल्डिंग्स को भी देख सकते हैं। पहला हमारा रेल विकास भवन है जो हमारा गुंटूर का है और सेकंड हमारा विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन है। इसको गोल्ड रेटिंग मिली है विजयवाड़ा को, और ये जो हमारा गुंटूर का रेलवे भवन है इसको को प्लेटिनम सर्टिफिकेट मिला है। ये दोनों बात आप लोग बिल्कुल ध्यान से याद रखिएगा, ठीक है। आई होप ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर। चलिए तो देखिए Sunnet Sharma जी का जो टेन्योर है 2021 से स्टार्ट हुआ, इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। Sunnet Sharma जी हमारे मैकेनिकल इंजीनियर हैं। इन्होंने जो हमारे गैंग मैन होते हैं रेलवे में, जो मेंटेनेंस करते हैं ट्रैक्स का, उनके लिए एक ज़बरदस्त काम किया है 2021 में आने के बाद से।
ये एक ऐसी टूल किट को बनाया है जो कहीं भी ईजिली कोई भी गैंगमैन लेके जा सकता है। बहुत शॉर्ट साइज़ में सारे टूल किट्स को उसी टूल किट के अंदर बहुत छोटे से डिब्बे में सारे टूल्स रखे जाते हैं। तो पॉकेट में भी एक गैंगमैन उन चीज़ों को लेके जा सकता है। अब उनको कोई भारी टूल किट लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। सो इस तरीके का जो वर्क है, सबसे जो लोवेस्ट वर्कर होते हैं रेलवे के, उनके बारे में सोचने का, यह हमारे सुनीत शर्मा जी 2021 में आते ही किए हैं। सुनीत शर्मा जी के बारे में जो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो इनके प्रीवियस कार्यकाल से रिलेटेड है। जैसे कि हमारे सेकंड सीईओ बनने के पहले ये जहाँ जहाँ के जनरल मैनेजर थे वो हम लोग को पता होना चाहिए। Sunit Sharma ji modern coach factory जो रायबरेली में है, इसके जनरल मैनेजर रह चुके हैं। इसी तरह ईस्टर्न रेलवे के भी ये सितंबर 2019 से दिसंबर 2020 तक, मतलब जस्ट सीईओ बनने के पहले ये ईस्टर्न रेलवे के जनरल मैनेजर थे। देखिए, सुनीत शर्मा जी जब 2006 में मुंबई टेरर बॉम्बिंग हुई थी, मुंबई की एक ट्रेन में बॉम्ब को सीधा ब्लास्ट कर दिया गया था। उस वक्त जो हमारी लोकल ट्रेन थी वो चलने के लिए लोग उसमें जाना नहीं चाह रहे थे, उनके अंदर बहुत ज़्यादा डर आ गया था। तो सुनीत शर्मा जी ने सभी लोगों को कॉन्फिडेंस में लिया, अपने सारे वर्कर्स को भी कॉन्फिडेंस में लिया और ट्रेन जो है हमारी कुछ ही घंटों के अंदर, आप देख सकते हैं कि सेकेंड इमेज में सुनीत शर्मा जी खुद ग्राउंड लेवल पे जाके ट्रेन को चालू करवा रहे हैं। तो ट्रेन बॉम्बिंग जब 2006 में हुई तो सुनीत शर्मा जी खुद जाके सभी ट्रेन्स को कुछ ही घंटों के अंदर चालू करवा दिए थे और ये ग्रेट अचीवमेंट था एज अ जनरल मैनेजर। जब वो लोकल ट्रेन्स को मैनेज करते थे तो उस वक्त सुनीत शर्मा जी का एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट था जो तुरंत ही ट्रेन सर्विसेज को चालू किए। इसी तरह जब 2008 में मुंबई टेरर अटैक हुआ, जो कसाब जैसे लोग थे जो हमारे देश को नुकसान पहुंचाए, मुंबई टेरर के तरह जो हमारा 26/11 जिसमें कई लोग को अपनी शहादत देनी पड़ी, उस वक्त जब मुंबई टेरर अटैक हुआ था सीएसएमटी स्टेशन पे, सो सीएसएमटी स्टेशन पे भी बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। सबसे मेन जो हमारा मुंबई का स्टेशन है वो छत्रपति शिवाजी टर्मिनस ही है। वहाँ से सभी ट्रेन जाम हो गई थी, कोई भी ट्रेन जाना नहीं चाह रही थी, कोई भी ट्रेन वहाँ पे जो बाहर से आने वाली थी वो भी नहीं आना चाह रही थी। सो सुनीत शर्मा जी ने दोबारा से सेम उसी तरह सभी लोगों को कॉन्फिडेंस में लिया। आप थर्ड इमेज में देखिए, 2008 की इमेज है, ये एक एक पॉइंट को खुद जाके चेक किए थे, स्टेशंस को सिक्योर किए, सभी वर्कर्स को कॉन्फिडेंस में लिए और दोबारा से छत्रपति शिवाजी टर्मिनस से जो हमारी सर्विसेज है उनको चालू की।
तो Sunnet Sharma जी के बारे में आप लोग समझे होंगे कि ये ग्राउंड लेवल के इंजीनियर हैं और ये मैकेनिकल इंजीनियर तौर पे इन्होंने गैंग मैन्स के लिए बहुत ही ग्रेट काम किया है। इन सभी बातों का आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा, ये सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए बच्चों, इस लेक्चर की PDF अगर आपको चाहिए तो हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको इस लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट होता है या अगर आप कोई भी डाउट मुझसे पूछना चाहते हैं प्रीवियस लेक्चर का भी, तो आप कमेंट बॉक्स में या टेलीग्राम चैनल पे मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ अवेलेबल रहता हूँ, आप कभी मुझसे डाउट पूछ सकते हैं। चलिए, thank you for watching my video. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।